राज्य सभाचिनाव की सरगर्मिया तेज मुखे मंत्री अशोग घहलोत ने आज विधायकों की बैठक बुलाई साथी आपको ये भी बता दें कि सभी कॉंग्रस और निर्दली विधायकों की बैठक यहाँ पर बुलाई गई कॉंग्रस समर्थित सभी विधायक इस बैठक म शामिल होंगे साथी शाम साथ बजे सीम आवास पर ये बैठक होगी सभी विधायकों को फोन किया गया है इनफॉर्म उन्हें किया गया है आज शाम तक सभी विधायक जैपूर पहुँच जाएंगे राज जो सभाचिनाव की रणनीती पर मन्थन इस बैठक में होगा सभी कॉंग्रेस और नर्दली विधायकों को एक जोट रहने का संदेश यहां दिया जाएगा राज़स बाचिनाव की सरगर्मिया तेज हो गई है सभी विधायकों को इनफॉर्म कर दिया गया है फोन उन्हें कर दिया गया है और आज शाम तक सभी विधायक जैपूर आएंगे शाम साथ बजे इस बैठक का इस मीटिंग का टाइम रखा गया है सरगर्मिया राजस बाचिनाव की तेज हो गई है अशोग गहलोत ने आज बैठक बुलाई है मुक्य मंतरी ने बैठक बुलाई है विधायकों की आज शाम साथ बज़े ये बैठक होगी और सभी विधायकों को इनफॉर्म कर दिया गया है उन्हें फोन कर दिया गया है, सभी कॉंग्रिस और रिदल ये विधायकों की ये बैठक है, कॉंग्रिस समर्थित सभी विधायक इस बैठक में शामिल होंगे, रण नीती यहाँ पर बनाई जाएगी, मन्थन यहाँ पर क्या जाएगा, कम्मिनिस्ट पार्टी बीटी पी आरल मिल पा रही है, बिल्कुल मनी सा दिखिया, प्रदेश में तीन सीटों के लिए रजसेबा चुनाऊ हो रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टियों के और से कॉंग्रेस और विजेपी के और से दो दो में दो आर चुनाऊ मैदान में, तो ऐसे में चुनाऊ रोचक हो जाता है, आज सुबह तक सभी विदायकों को यह सुचना दे लिए कि आज चाम को ही साथ बजे पीमर में मुक्यमंत्री आवाज पर बैठक रखी गई है, विदायक दल की, कॉंग्रेस की और से जो निर्दली विदायक है, कॉंग्रेस समर्सित, उनके साथ ही BTP और Communist Party के जो दो विद हैं, एक RLD की मंत्री है, विदायक में सामिल होंगे, करीब 125 का कॉंग्रेस के पास आकड़ा है, वो तमाम विदायक है, विदायक दल की बैठक में सामिल रहेंगे, साथ ही मुक्यमंत्री असो कहलो, तो मुक्यमंत्री सचेन पाइलेट और सह प्रबार जीम विवेक बंतल, व तरह से घुजरात में जोड़ तोर किया गया, ऐसे ही राजस्तान में भी प्रियास के जारें, तो ऐसे में सभी विदायकों को आज डिनर साम को रखा गया मुक्यमंत्री आवाज पर, और यहां पर सभी को एक जुट रहने का मंत्र दिया जाएगा, किसी को विदायक को किसी एहम बैठक आज होगी, मुक्यमंत्री आशोग एहलोग ने विदायकों की बैठक बुलाई है, सभी को फोन कर दिया गया है, इन्फॉर्म कर दिया गया है और शाम तक आज उस सभी विदायक जैपूर पहुंच जाएंगे